कभी कभार मुंह के बल गिरना भी बहुत अच्छा होता है, क्योंकि मुंह के बल गिर जाने के बाद ही इंसान के जीवन में ऐसा समय आता है जब इंसान खुद को बदलने की कोशिश में लग जाती है। अगर जीवन में सब कुछ सही सही चल रहा है तो फिर लोग कभी भी चेंज नहीं होते हैं। अगर जीवन में थोड़ा सा भी गलत है तो भी लोग अपने आप में बदलाव नहीं लाते हैं। लेकिन जब जब सब कुछ खत्म हो जाते हैं तो फिर परिवर्तन लाना जरूरी होता है। बस अब बहुत हुआ, अब आप आपके जीवन की सड़े हुए पार्ट को देखो, उसे छुपाओ मत, उसे रोशनी की तरफ लेकर आओ। आप अपने जीवन में बदलाव लाने में सक्षम हो और वो बदलाव अभी ला सकते हो। आप अगर सोचेंगे कि उसे छुपाने से उसे कोई भी नहीं देख पाएगा और उसे छुपाओगे तो फिर आप कभी भी अपना पूरा पोटेंशियल को नहीं जान पाओगे। अपने सारे कमजोरियों को ढूंढ निकालो। आपको अपने अंदर ये घोषणा करना होगा कि आप अपने आप को बदलोगे। अब आप जिस हालात में हो वहां से बाहर निकलने के लिए आपके पास खुद को बदलने के अलावा दूसरा कोई चारा भी तो नहीं है। आप एक बार सोचो कि आप अगर खुद को नहीं बदलोगे तो फिर आपको कितना ज़्यादा दर्द झेलना पड़ेगा। आप अगर खुद ब खुद अपने अंदर बदलाव नहीं लाएंगे तो फिर आपके जीवन में कुछ भी नहीं बदलेगा, कुछ भी बेहतर नहीं बनेगा जब तक ना आप खुद को बेहतर बनाओगे। आपको खुद को बदलने से आपके भविष्य में अगर कोई परिवर्तन आ सकता है तो फिर आपको खुद को बदलना जरूरी है। आपको खुद से ये कहना होगा कि मैं खुद को बेटर बनाऊंगा, मैं अपने कामों में कंसिस्टेंसी लाऊंगा, कोई भी कमजोरी, कोई भी लिमिट मुझे रोक नहीं पाएगी। जब तक आप कुछ भी नहीं करेंगे तब तक कुछ भी नहीं बदलेगा। आप जीवन में सच में बड़ा कुछ डिजर्व करते हो और यही सही वक्त है खुद को ग्रो करने का। ये समय है उस जीवन को बनाना जो आपने चूज किया है। जब तक ना आप अपने कदमों को आगे बढ़ाएंगे तब तक कोई भी बदलाव नहीं आएगी। और ये सारी परिवर्तन तब आता है जब आप खुद सिद्धांत लेते हो और उसके साथ साथ अपने अंदर हिम्मत भी लाते हो उस डिसीजन को पूरा करने की। आप अपने सपनों का पीछा आखिरकार क्यों कर रहे हो? क्यों आप अपने जीवन की हर एक दिन की एक्स्ट्रा आवर्स उस पर खर्च कर रहे हो? आखिरकार क्यों आप सैक्रिफाइस करना चाह रहे हो और उस सपनों के पीछे भाग रहे हो? ये पैसों के लिए बिल्कुल ही नहीं है, ये है आपके फ्रीडम के लिए। फ्रीडम यानी स्वतंत्रता की ऑपोजिट मीनिंग है स्लेवरी, मतलब गुलामी। और ये गुलामी है अपने अंदर की नेगेटिव सोच की, ये गुलामी है दूसरों की एक्सपेक्टेशंस और ओपिनियन की, ये गुलामी है आपकी बनाए हुए लिमिटेशन की जो आपको लिमिट के बाहर सोचने ही नहीं देती है।